जिन्दगी में पस्तावा करना शोड़ दीचे बलकि कुछ ऐसा करो कि लोग आपको छोड़ कर पस्ताएं आज का अभीजीत मुहरत सुबह 11 बचकर 47 मिनट से दो पहर बारा बचकर 37 मिनट तक रहेगी दिशाशूल पुर्व दिशा यदि आप किसी कारण वर्ष इस दिशा में आत्रा कर रहे हैं तो अद्रक या फिर उड़त की दाल खाकर घर से बाहर जाए लाबकारी होगा मित्रो यदि आप भी किसी प्रॉब्लम में फसे हुए हैं तो अपना कोशन पूछ सकते हैं आप अपना जन डिटेल और अपना कोशन कमिंट बॉक्स में आवश्य लिखें तो चलिए मित्रो आज का राशी भल जान लेते हैं तुला राशी आज आप किसी मनुरंजक व्यक्ति के साथ संबंद स्थापित करेंगे उनके साथ मज़िदार बाद चीत से समय अच्छा गुजरेगा इस आदमी से सीखने और प्रेणा लेने की कोशिश करें इससे आपको और लोगों की मन की इस्तिती समझने में भी मदद म परवयर के यात्रमे अगर अपनी मन पसंने जगह जाना चाते हैं तो योजना वनाने की समय सबसे आगी रहें स्वास्थवर, कल्यार, अपने दयनिक रूटीन में स्वास्थकर आदित शामिल करने की समय आगया है, संकर्प लें कि आप एक महीने में सारी स्वास्थकर आदिते अपना लेंगे अगर इसमें सफल हो जाएं तो इसे करते रहें जब तक कर पाएं लेकिन शुरॉत में इसे लेकर खुद पर अधिक बोज ना डालें एक सुझाव यह भी है कि अधिक पानी पियें कोशिश करें कि हर रोज कम से कम तीन लिटर पानी ज़रूर पियें प्यार और समन्द यह समय उन सभी रिष्टे को मजबूत करने का समय है जिनको आपने अपने प्रीम प्रसंग के लिए पीछे छोड़ दिया था इसमें आपके माता-पिता, भाई-बेहन, आपका विस्तारित परिवार और आपके दोस्त शामिल है आपको यह एसास करनी की जरूरत है कि यह रिष्टे किसी भी चीज से कम महतपूर नहीं है और यह आपको मुल्लेवान समर्थन प्रणाली प्रदान करते हैं आपको अपने प्रेम की रिष्टे की तरह से यह रिष्टे भी पोशित करनी की जरूरत है करियर और धन, आप अपने समक्षों के साथ भागीदारी प्राप्त करने के लिए कठिन प्रयास कर रहे हैं और आज आपकी यात्रा एक संतो जनक इस्तिती पर समाप्त होगी आप उस पुरस्कार राशी के लाभालती हो सकते हैं जो इस साज़दारी का नतीजा है आपका एक करीबी सयोगी आपको अपने समर्थन देने के लिए विशेश शब्दों के साथ आपका धन्यवाद कर आपको सम्मानित कर सकता है जो बंक्चह, शुबरंग पालवर्शी और गुलाबी, उपाय, आरती किस्तिती मजबूत करने के लिए मास मदिरा का सेवन ना करें मित्रों, इस वीडियो में दीगे जानकारी, यदि आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, ज्याने से यादा शेयर कीजिए और कमेंट में अपनी प्रॉब्लम हमें बताएं, ताकि हम आपके लिए उपाय बता पाएं आप सभी का धन्यवाद जैश्री राम